हेलो एवरीवन, आज की Deltariver की ट्रेडिंग हिंदी में करते हैं। उसकी एक्सप्लेनेशन भी मैं हिंदी में ही बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे ट्रेडर्स थे जिन्होंने बोला कि आप हिंदी में एक्सप्लेन करो। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ ट्रेड प्लेस करूँ Deltariver के ऊपर और उसके बाद फिर आपको एक्सप्लेनेशन भी दूँ। अब देखते हैं कि यहाँ पर हमने क्या देखा कि सेलर्स इस ट्रेंड से नीचे की तरफ आए, बहुत ही पुरजोश थे, आ रहे थे। एंड पे हमने देखा कि ये लेवल ब्रेक करने की बड़ी कोशिश की, बहुत वॉल्यूम जनरेट हो गया, लेकिन ब्रेक नहीं कर पाए। फिर बायर ने इनको कंट्रोल कर दिया। यहाँ पर सेलर फेल हो गए, बायर ने कंट्रोल कर दिया। अब जब ये वाली कैंडल पुशिंग इन डायरेक्शन है तो मुझे कंफर्म हो गया कि यहाँ से प्राइस अब ऊपर की तरफ जाएगी, क्योंकि ये सेलर यहाँ पर फेल हुए थे, फिर बायर ने इनको कंट्रोल कर दिया। ये 226 का वॉल्यूम जो बता रहा है कि सेलर फेल हो गए, बायर ने इनको कम्प्लीटली कंट्रोल कर दिया। और फिर जब ऊपर की तरफ मार्केट गई तो यहाँ पर हमने देखा कि ये बायर पुशिंग इन डायरेक्शन की कैंडल बनाई, जिसमें इन्होंने बताया कि हम अब मार्केट को ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। तो अब सेलर का प्रेशर तो आ रहा है, लेकिन मोस्टली ये कैंडल ग्रीन बनेगी, जैसे कि मैंने आपको बताया, क्योंकि मैंने बाय किया है यहाँ पर, मैंने इस सिग्नल को देखते हुए बाय किया। अब मेरी कैंडल ऊपर की तरफ जा रही है। देखिए कितना नीचे की तरफ कैंडल आई थी, लेकिन फाइनली मार्केट में ग्रीन मूवमेंट बनी है। अब यहाँ पर सेलर फेल हुए। अब इसका मतलब है कि अगली कैंडल मैं अगेन बाय करूँगा और ये मेरा ट्रेड विन हो जाता है। तो मैंने जैसे ही मेरा विन हो गया, अब मैंने अगेन एक ट्रेड बाय किया। वजह बाय करने की ये है कि इस हैमर में सेलर फेल हो गए। जैसे ही सेलर हमारे फेल हो गए तो अब मुझे उम्मीद है कि बायर ऊपर की तरफ जाएंगे। यहाँ पर 113 वॉल्यूम है, इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना अगर मैं सोचूं कि अब यहाँ से प्राइस रिवर्स हो जाए। मैं अपने हिसाब से बायर को फॉलो करते हुए जा रहा हूँ, क्योंकि इस कंडीशन ने मुझे बताया कि यहाँ पर आपके सेलर एग्जॉस्ट हो गए और उसके बाद बायर ने कंट्रोल किया। जब बायर कंट्रोल कर रहे थे तो उस वक्त सेलर फेल हो गए थे, 226 के वॉल्यूम से वॉल्यूम से वो फेल हुए। फिर हमारी एक पुशिंग इन डायरेक्शन कैंडल बनती है, तो फिर अगली कैंडल को मैंने ट्रेड किया और इस कैंडल ने मुझे बताया कि सेलर ने ट्राई किया था, फेल हो गए और ग्रीन कैंडल बन गई। फिर दोबारा मैंने एक ट्रेड किया, जिस ट्रेड में मुझे इसको फॉलो करते हुए, अब ये वाली कैंडल मुझे क्या बता रही है कि हमने स्टॉप बार बना दिया। मतलब यहाँ पर देखो अब ये ग्रीन स्टॉप बार है। अब मैं मार्केट को थोड़ा सा वेट करूँगा, ये थोड़ा सा मार्केट नीचे आएगी, थोड़ा सा नीचे आने आए उसके बाद मैं ट्रेड करूँगा। अभी मैं इमीडिएटली ट्रेड नहीं करूँगा क्योंकि ये कैंडल स्टॉप बार भी है और मार्केट में जा भी सकती है ऊपर, और लेकिन आ, मैंने सोचा कि ये मार्केट नीचे आएगी तो फिर मैं ट्रेड करूँगा, लेकिन ये तो बहुत बहुत ही जल्दी में आगे निकल गई क्योंकि ये सिग्नल था बाय करने का, लेकिन मैंने कहा थोड़ा सा सेफ साइड चलता हूँ, चलो कोई नहीं है। अब हम देख रहे हैं कि इस जगह पे भी सेलर्स ने अटैक किया था, अभी भी सेलर्स अटैक कर रहे हैं। पिछला वॉल्यूम 98 है, उसके बाद से 3 से 4 कैंडल नीचे की तरफ आई थी, अभी भी सेलर्स का वॉल्यूम है, लेकिन अगर इस सेलर के वॉल्यूम से क्लोजिंग प्राइस ऊपर रहेगी तो फिर मैं बाय करूंगा, अगर इससे नीचे रहेगी क्लोजिंग प्राइस फिर तो मैं डेफिनेटली सेल करूंगा, क्योंकि मुझे पता चल रहा है कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस भी है और उसके बाद फिर मुझे करना चाहिए। लेकिन अब सेलर का वॉल्यूम ऊपर है, अगर ऐसे कैंडल क्लोज होती है तो फिर मुझे बाई करना पड़ेगा। चलो देखते हैं क्या होता है। फाइनली देखो कि ये सेलर्स एंटर हुए मार्केट के अंदर और यहाँ पर एक डोजी टाइप कैंडल बनाई है, ये प्रेशर बता रहा है। अब अगर कैंडल ये ग्रीन ऊपर जाती है तो फिर मैं सेल करूँगा, लेकिन अब यहाँ पर सेल करना गलती की बात होगी क्योंकि अगर मैं यहाँ पर सेल करूँ तो ये गैप खाली है, इस गैप खाली को मैं ऐसे नहीं छोड़ सकता क्योंकि इसके अंदर एक ग्रीन कैंडल भी बन सकती है, पॉसिबल है रेड भी बनी है। ये देखो कि वापस सेलर की कैंडल रिजेक्ट होकर ऊपर की तरफ जा रही है, इसलिए मैंने यहाँ पर सेल नहीं किया क्योंकि मुझे पता था कि ये बड़ा सा गैप है, इस गैप को बायर दोबारा फिल करने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर देखें बायर ने मार्केट को दोबारा कंट्रोल कर दिया है 126 वॉल्यूम के साथ और ग्रीन कैंडल बनना शुरू हो गई है। जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर रिस्क है, हम ट्रेड नहीं कर सकते। अब यहाँ पर फाइनली जब ये कैंडल क्लोज हो उसके बाद फिर देखते हैं कि कौन सी कैंडल बनती है, फिर उसी हिसाब से हम अपना अगला एक ट्रेड आखिरी प्लेस करेंगे। ये हैमर बना, हैमर के ऊपर 155 की प्राइस है। 155 का मतलब है कि सेलर इंटर हो सकते हैं क्योंकि ये एक है, इन्होंने ब्रेकआउट करने की कोशिश की है, पुशिंग है, मतलब ब्रेकआउट कंप्लीट किया नहीं है, ये पुशिंग है। तो अभी तक ये 98, ये 155, ये सेलर का वॉल्यूम है। मैं अब सेलर के साथ जाऊंगा और मैंने सोचा कि अब सेलर के साथ जाना बेहतर रहेगा क्योंकि बायर का वॉल्यूम बहुत नीचे है और बायर इतनी जल्दी में एक ये कैंडल बनाते हैं जो बताती है कि हमने बहुत कोशिश की लेकिन पिछली कैंडल को ब्रेक नहीं कर पाए। तो ये सेलर की तरफ से ही वॉल्यूम यहाँ पर है, 98 भी है, 155 भी है, इसलिए मैंने यहाँ पर सेल का ट्रेड प्लेस किया। और ऐसे ही जैसे आप देख रहे हैं कि मैं एनालाइज ऐसे करता हूँ, कैंडल्स को, प्राइस एक्शन को, वॉल्यूम को साथ में मिला के ट्रेड करता हूँ। आपने देखा कि इस तरीके से आपने भी ट्रेड करना है और मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, समझ भी आई होगी। और आज के लिए 3 ट्रेड काफ़ी हैं। Thank you so much.